शिक्षा जगत के सभी समाचार आपको सबसे पहले मिले, इसके लिए सब्सक्राइब करें नमस्ते सर यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को ऑल पर जरूर से प्रेस करके रखें।
जल्द आ सकती है सरकारी या कर्मचारियों की तबादला नीति। प्रदेश में सरकारी कर्मचारियों के तबादलों के लिए सरकार जल्द नीति लागू कर सकती है। प्रशासनिक सुधार विभाग की ओर से इसका मसौदा तैयार कर लिया गया है। आगे भी सभी खबर आपको सबसे पहले मिले, इसलिए चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर अवश्य करें। इस मसौदे पर अंतिम निर्णय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के स्तर पर होना है। वहाँ से निर्णय होने के बाद इसे विचार के लिए कैबिनेट में रखा जाएगा और फिर यह लागू होगी। प्रदेश में कर्मचारियों के तबादलों के लिए अभी तक कोई स्पष्ट नीति बनी हुई नहीं है और इसी के चलते डिजायर सिस्टम हावी है, जिसके तहत विधायकों की डिजायर पर ही ज्यादातर तबादले होते हैं। इसके अलावा तबादलों में भारी भ्रष्टाचार की शिकायतें भी आती हैं। इसे देखते हुए ही प्रशासनिक सुधार विभाग ने तबादला नीति का मसौदा तैयार किया है। मसौदे को अंतिम रूप मुख्यमंत्री के स्तर पर दिया जाएगा। यह हो सकता है तबादला नीति में शासन सचिवालय, राज्यपाल सचिवालय और विधानसभा के कर्मचारियों पर तबादला नीति लागू नहीं होगी। हर विभाग प्रतिवर्ष 15 मार्च तक अपनी वेबसाइट पर तबादलों के लिए करेगा रिक्त पदों की सूची जारी। कर्मचारियों को हर वर्ष 31 मार्च तक निर्धारित प्रपत्र में तबादलों के लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन जैसी व्यवस्था हो उसके हिसाब से आवेदन करना होगा। तबादलों के लिए विभाग की ओर से व्यक्तिगत काउंसलिंग की जाएगी। काउंसलिंग के लिए दिव्यांगजन, विधवा, परित्यक्ता, एकल महिला, भूतपूर्व सैनिक, उत्कृष्ट खिलाड़ी, पति पत्नी प्रकरण, असाध्य रोग से पीड़ित और शहीद के आश्रित कर्मचारी को पहले बुलाया जाएगा। एकल कर्मचारियों वाले कार्यालयों में उचित रिप्लेसमेंट के बाद ही तबादले किए जाएंगे। दो वर्ष की सेवा से पहले किसी भी कर्मचारी का तबादला नहीं होगा। दो वर्ष की अवधि 30 जून से गिनी जाएगी। दिव्यांगजन, विधवा, परित्यक्ता, एकल महिला, भूतपूर्व सैनिक, उत्कृष्ट खिलाड़ी, पति पत्नी प्रकरण और कैंसर, गुर्दा प्रत्यारोपण, हृदय शल्य चिकित्सा, शहीद परिवार के आश्रित पर दो वर्ष का नियम लागू नहीं होगा। प्रशासनिक आधार पर तीन वर्ष से पहले सामान्य परिस्थितियों में तबादला नहीं किया जा सकेगा। कर्मचारी के खिलाफ गंभीर शिकायत सही पाए जाने, पदोन्नति होने और विशेष मामलों में तीन वर्ष पहले भी तबादला किया जा सकेगा। इसके अलावा मुख्यमंत्री कार्यालय, न्यायिक प्रकरण और विशेष परिस्थितियों में वर्ष के दौरान कभी भी तबादला किया जा सकेगा। तबादले प्रतिवर्ष एक अप्रैल से 30 जून की अवधि में ही किए जा सकेंगे। कर्मचारी के रिटायरमेंट में एक वर्ष रह गया हो तो उसका तबादला उसकी इच्छा पर ही किया जा सकेगा। कार्यव्यवस्था को आधार बनाकर तबादला नहीं किया जा सकेगा। तबादले के बारे में कोई शिकायत है तो पहले तो तबादले वाली जगह पदभार ग्रहण करना होगा और इसके बाद 30 दिन में परिवेदना दी जा सकेगी। इसका निस्तारण 45 दिन में कर दिया जाएगा।